नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, स्वागत करता हूं आप सभी का Guru Ghantal में। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में ट्रिपल बी के बारे में बताऊंगा, banks board bureau के बारे में बताऊंगा। ये banks board bureau होती क्या है, काम किस तरह करती है, बनाया क्यों गया, तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे, ट्रिपल बी के बारे में बात करेंगे। निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो दबाकर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बताऊँ ना तो ट्रिपल बी का काम होता क्या है। ट्रिपल बी एक तरह का ब्यूरो है, नाम से पता चल रहा होगा, banks board bureau. तो जितने भी हिंदुस्तान में पब्लिक सेक्टर बैंक में एमडी सीईओ की नियुक्ति होती है, उनके नाम पर मुहर इसी ब्यूरो के अंदर लगती है कि कौन बनेगा एसबीआई का चेयरमैन, कौन बनेगा पीएनबी का चेयरमैन, कौन बनेगा फलाने का चेयरमैन, ढकाने का चेयरमैन। तो banks board bureau का काम इतना सा होता है। असल में पहले हिंदुस्तान में ये काम जिस बॉडी के ऊपर था उस बॉडी को कहते थे appointments board of the government, जिसको रिप्लेस किया गया और ट्रिपल बी का जन्म हुआ। इसके लिए 2014 में एक कमेटी बनाई गई थी, PJ Nayak Committee, और उस PJ Nayak Committee ने सेंट्रल गवर्नमेंट के सामने अपनी रिपोर्ट रखी थी जिसमें कहा गया था कि एक सेपरेट banks board bureau होनी चाहिए। और फिर इसका जन्म होता है। ये एक तरह की सेल्फ गवर्निंग ऑटोनॉमस बॉडी है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के, के अंडर में काम करती है। ये एक तरह की एडवाइजरी अथॉरिटी है, ऐसा नहीं है कि इसने जो कह दिया वो पत्थर की लकीर हो गई। ये सिर्फ एडवाइस करती है, सरकार माने ना माने सरकार के ऊपर निर्भर करता है। और इस banks board bureau में एमिनेंट प्रोफेशनल होते हैं और ऑफिशियल्स होते हैं जिनका काम होता है हिंदुस्तान के जो पब्लिक सेक्टर बैंक हैं उनकी मैनेजमेंट को इंप्रूव करने के लिए अपनी नॉलेज, अपने एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करना कि किस तरह हिंदुस्तान में पब्लिक सेक्टर बैंक की मैनेजमेंट को इंप्रूव किया जाए। ये एमिनेंट प्रोफेशनल्स और ऑफिशियल्स वहां पर इकट्ठा होते हैं banks board bureau में और डिसाइड करते हैं, अपने एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हैं, अपने एजुकेशन का इस्तेमाल करते हैं। हेडक्वार्टर कहाँ पे है दोस्तों? हेडक्वार्टर गए central office of Reserve Bank of India Mumbai. Reserve Bank of India का जो सेंट्रल हेडक्वार्टर है ना मुंबई में, उसी में इसका ऑफिस है। 1 अप्रैल 2016 से इसने काम करना शुरू किया था, जब PJ Nayak Committee ने 2014 में रिपोर्ट रखी और 2016 में 1 अप्रैल, मतलब आज ही के दिन, जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूं, अप्रैल फूल डे, उस दिन इसका जो काम करने का तरीका है वो शुरू हुआ। And Triple B was a part of the 7-point strategy of the Indradhanush mission aimed at revamping the public sector bank. Hindustan के पब्लिक सेक्टर, सेक्टर बैंकों की हालत आप जानते हैं।
एनपीए ताबड़तोड़ है, किसी भी तरह का मैनेजमेंट नहीं है। पब्लिक सेक्टर बैंक में और प्राइवेट सेक्टर बैंक में ज़मीन आसमान का अंतर बस यही पड़ जाता है कि प्राइवेट सेक्टर बैंक की अपनी एक मैनेजमेंट है, उनका अपना काम करने का एक तरीका है, लेकिन पब्लिक सेक्टर बैंकों में काम करने का कोई तरीका नहीं है। आप में से बहुत सारे लोगों के पब्लिक सेक्टर बैंक में भी अकाउंट्स होंगे, प्राइवेट सेक्टर बैंक में भी अकाउंट होंगे, और आप लोगों को सुविधाओं में, मैनेजमेंट में, अपने ग्राहक को ट्रीट करने के तरीके में ज़मीन आसमान का अंतर समझ में आता होगा। तो अगर एक आम जनता को समझ में आता है तो सरकार को भी समझ में आता है कि पब्लिक सेक्टर बैंक घाटे में जाती है क्यों। तो एक इंद्रधनुष मिशन बनाया गया था। इंद्रधनुष मतलब रेनबो जिसमें सात कलर होते हैं। उन सेवन पॉइंट स्ट्रेटजी में ट्रिपल बी को रखा गया था ताकि हिंदुस्तान के पब्लिक सेक्टर बैंक को रिवैम्प किया जा सके। आइए अब बात करते हैं कि इसका काम क्या है। सबसे पहले पब्लिक सेक्टर बैंक के जो बिजनेस स्ट्रेटजीज होती हैं उनको री स्ट्रक्चर करने में ट्रिपल बी असिस्टेंस प्रोवाइड करती है। ठीक है। दूसरा, ये जो एनपीए हो जाता है, ये जो बैड लोन्स हो जाते हैं, मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना के रखा है कि बैड बैंक क्या होता है, बैड लोन्स क्या होते हैं, एनपीए क्या होता है, आप प्लेलिस्ट में जाकर उसको चेक कर सकते हैं। तो इन बैड लोन्स से, एनपीए से किस तरह लड़ा जाए, उसकी स्ट्रेटजीज बनाने में भी ये बैंकों की मदद करते हैं। किस तरह फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स लाइक जो आपके बॉन्ड हो गए, शेयर हो गए, या किस तरह के मेथड से बैंक कैपिटल्स को रेस कर सकती है, उसकी स्ट्रेटजीज भी ट्रिपल बी बनाती है। और जितने भी टॉप लेवल के अपॉइंटमेंट्स होते हैं, फुल टाइम डायरेक्टर हो गया, चाहे नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हो गया पब्लिक सेक्टर बैंक में, उनमें सरकार को रिकमेंडेशन करती है ट्रिपल बी। मैंने फिर से बताया था कि ये एक तरह की एडवाइजरी अथॉरिटी है, किसी भी तरह की मैंडेटरी अथॉरिटी नहीं है कि इसने जो कह दिया पत्थर की लकीर हो जाएगी। इसके अलावा suggest plan for consolidation and merger with other bank while they are trapped in the problem of high collective gross NPA. आपने पिछले चार पांच सालों में हिंदुस्तान में पब्लिक सेक्टर बैंकों की संख्या को घटते हुए देखा होगा। तीन तीन बैंक, चार चार बैंक मर्ज हो गए। क्यों? क्योंकि इनके एनपीए इतने ज्यादा है कि अगर ये अलग अलग काम करेंगे तो ये बर्बाद हो जाएंगे, ये बंद हो जाएंगे एक दिन। तो कहा गया कि इन सबको मर्ज कर दो, इन सबको मर्ज कर दो, तुम भी दुखी मैं भी दुखी, दोनों साथ मिलकर दुख बांट लेते हैं। आधा टूटा हुआ दिल, आधा टूटा हुआ दिल, कोशिश करेंगे जोड़ लेंगे, क्या दिक्कत है फेविक्विक से। तो एनपीए के कारण बैंकों के ऊपर जो स्ट्रेस आ रहा था उसको ओवरकम करने के लिए जो मर्जर का डिसीजन था, ये जो मर्जर का रिकमेंडेशन था, ये भी ट्रिपल बी के द्वारा ही किया जाता है। मतलब एक तरह का एडवाइस दिया जाता है सरकार को कि मर्ज कर दीजिए, दोनों के दोनों दिल जले हैं, बर्बाद हो जाएंगे।
अच्छा, ट्रिपल बी का कॉम्पोजिशन क्या होता है? कॉम्पोजिशन मतलब कि भाई सिंपल सी बात है, ब्यूरो है तो कुछ ना कुछ लोग तो इसके अंदर होंगे। देखिए ट्रिपल बी में सबसे पहले एक होता है चेयरमैन, उसके अलावा डेप्यूटी गवर्नर होता है Reserve Bank of India का। कमेंट बॉक्स में लिखकर यह बताइए कि हिंदुस्तान के rbi में कितने डेप्यूटी गवर्नर होते हैं। इसके अलावा डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस का Secretary होता है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस का Secretary होता है, एंड पांच एक्सपर्ट मेंबर इसके अलावा और होते हैं, जिनमें से दो एक्सपर्ट मेंबर प्राइवेट सेक्टर के होते हैं, because private sector की मैनेजमेंट की तो पब्लिक सेक्टर भी दाद देता है। तो याद रखिएगा, एक चेयरमैन होता है, दूसरा डेप्यूटी गवर्नर होता है rbi का, तीसरा डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस का Secretary होता है, चौथा बंदा डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस का Secretary होता है। चार के अलावा पांच लोग और होते हैं, जिनमें से पांच में से दो प्राइवेट सेक्टर के बंदे होते हैं। तो ये कॉम्पोजिशन होती है ट्रिपल बी की। और अब मैं आपको करंटली जो ट्रिपल बी है उनमें जो सात मेंबर हैं उनके बारे में बताता हूं। देखिए, चेयरमैन इस वक्त हैं Bhanu Pratap Sharma, secretary Debashish Panda, ex officio chairman Shailesh and N S Viswanathan. ये जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ प्राइवेट सेक्टर, ठीक है, ये सारे के सारे एक्स ऑफिसो होते हैं। तो एक्स ऑफिसो मेंबर कौन है? शैलेश एंड एन एस विश्वनाथन। पांच में से दो मेंबर प्राइवेट सेक्टर के होते हैं, लेकिन जो तीन पार्ट टाइम मेंबर हैं वो हैं वेदिका भंडारकर, पंजा प्रदीप कुमार एंड प्रदीप पन्नालाल शाह। तो इस वक्त ये मिलकर आपका ट्रिपल बी चला रहे हैं। तो दोस्तों इतनी सी कहानी थी जो आप लोगों को सुनानी थी। तो उम्मीद है ट्रिपल बी मेरे द्वारा एक्सप्लेन किया गया आप लोगों के समझ में आया होगा, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। वीडियो को दबाकर लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। सेफ रहिए और मास्क को वियर जरूर कीजिए। Thank you so much.